हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास, study smart में आपका स्वागत है। दोस्तों, IBPS की तरफ से एक छोटी सी नोटिफिकेशन आई है, मैंने सोचा आपके लिए बता दूं। कोई बहुत बड़ी बात तो नहीं है, लेकिन हाँ, काफ़ी लोगों के लिए फ़ायदेमंद बात ज़रूर है। IBPS ने अपनी वेबसाइट पर डाला है कि अब आप अपने स्मार्टफोन की हेल्प से भी जो भी फॉर्म निकलते हैं उसको ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इससे पहले क्या होता था कि जब भी आप कोई फॉर्म निकलता था आप उसकी नोटिफिकेशन देख सकते थे, IBPS की वेबसाइट पे जाते थे ibps.in पे, तो आप जा सकते थे, क्या निकला है पीडीएफ पढ़ सकते थे। लेकिन जैसे ही आप अप्लाई के लिए क्लिक करते थे तो उसमें लिखा आ जाता था कि डिवाइस जो है वो एलिजिबल नहीं है। तो आपको किसी लैपटॉप कंप्यूटर की हेल्प लेनी होती थी जब भी आपको फॉर्म भरना पड़ता था। और बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनके पास लैपटॉप और कंप्यूटर नहीं होता है, तो ऐसे लोगों को इंटरनेट कैफ़े पे जाना पड़ता था। और आजकल के समय में आप जान रहे हैं कि चीज़ें कितनी ज़्यादा ख़राब हैं, लोग बाहर नहीं निकल रहे हैं या फिर कहीं और जाने से बचते ही हैं, तो इस वजह से फॉर्म भरना काफ़ी कठिन हो जाता है। और कई जगह, कई गांव तो ऐसे भी होते हैं जहाँ पे गांव से लोगों को शहर जाना पड़ता था फॉर्म भरवाने के लिए, ओके। लेकिन अब जो है ये जो नया अपडेट हुआ है, इसके बाद आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही जो भी फॉर्म है उसको अप्लाई कर सकते हैं, तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा ये। ख़ास तौर पे इनके लिए जिनके लिए पहले फॉर्म भरना एक बहुत बड़ी चुनौती होती थी, अलग से समय निकालना पड़ता था। आ, कई बार ऐसा होता था कि जो लड़कियां होती थी उनको बाहर निकलना पड़ता था या फिर किसी और के थ्रू उनको फॉर्म भरवाना पड़ता था, क्योंकि स्मार्टफोन की हेल्प से नहीं भर सकते थे और घर में कंप्यूटर लैपटॉप होता नहीं था। लेकिन अब वो अपने से ही सब लोग फॉर्म भर सकते हैं, अब ये टेंशन आपकी ख़त्म हो गई है। तो आप देखना चाहें तो यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ, लेकिन ऐसा नहीं होगा। मतलब उसमें एक तरीका है कि आपको अपना जो मोबाइल है वो ऑटो रोटेट मोड में रखना पड़ेगा, तभी वो आपका फॉर्म भरा जाएगा, ओके। पोर्ट्रेट मोड में वो नहीं चलेगा। तो आपके समझने के लिए यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आपके सामने ये देखिए IBPS की वेबसाइट ओपन हुई है। इसको अगर मैं थोड़ा सा जूम करूँ तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ आ रहा है you can apply online from your smartphone also, okay. तो ये रहा। अब इसको हम अगर डेमोन्स्ट्रेट करें, मैं कोई भी फॉर्म खोल लेता हूँ। मान लीजिए पीओ का फॉर्म मैंने यहाँ पे क्लिक किया, जो भी रिक्रूटमेंट निकला है, और अप्लाई ऑनलाइन पे मैंने क्लिक किया। जैसे ही मैं क्लिक कर रहा हूँ तो अभी भी क्या लिख के आ रहा है, the website is viewable only in landscape mode. मतलब पोर्ट्रेट मोड में अगर आप रखेंगे वेबसाइट अपने मोबाइल को तो ये वेबसाइट नहीं चलेगी। तो करना क्या होगा, करना कुछ नहीं है, आपको सिंपली ऑटो रोटेट जो है उसको ऑन करना है और अपने मोबाइल को पोर्ट्रेट मोड में कर रखना है। और जैसे ही आप पोर्ट्रेट मोड में रखेंगे ये अपने आप देखिए फॉर्म खुल जाता है, आप अप्लाई कर सकते हैं न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए। अगर मैं क्लिक करूं सारी डिटेल्स वैसे ही आ जाती हैं, ओके। सब कुछ आप अप्लाई कर सकते हैं वैसे ही जैसे आप अपने लैपटॉप या फिर कंप्यूटर पे करते होंगे। ओके, तो आप आसानी से भर सकते हैं आप अपने फॉर्म को, कोई भी दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है, सब कुछ आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। अगर मैं ऑटो रोटेट ऑन करते हुए भी पोर्ट्रेट मोड में जाऊँगा तो ये फिर से व्यूएबल नहीं होगी। तो आपके लिए काफ़ी सुविधाजनक ये बात है। आप इसको आसानी से अब अगर आप तैयारी कर रहे हैं और आपको लगता है कि आप फॉर्म अगर भरते हैं तो उसके लिए काफ़ी लंबा चौड़ा प्रोसेस है और आप जो है आपको किसी के ऊपर डिपेंडेंट रहना है फॉर्म भरने के लिए, भरवाने के लिए, तो अब वो नहीं रहना होगा। ओके, तो मुझे उम्मीद है आपको काफ़ी फ़ायदेमंद ये बात लगेगी और जिन लोगों तक ये जानकारी नहीं पहुंची उन तक भी आप इस जानकारी को पहुंचाइए, ताकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके लिए एक बहुत हेक्टिक काम होता है फॉर्म भरना, उनका भी काम आसान हो जाएगा आपके ज़रिए, आप अगर इस वीडियो को उन तक पहुंचाएंगे। तो तैयारी आप अपनी जारी रखिए, आपके एग्ज़ाम्स होने वाले हैं और आपकी तैयारियों के लिए मैं बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लेके आ रहा हूं। आप चाहते हैं तो वीडियोज़ देखना तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.